हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी english एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जहाँ आपको मिलता है high quality education with so many top courses. CBSE, UP, MP, Bihar, Rajasthan, Delhi board, class six से लेकर class 12 तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी स्टूडेंट्स आपको इनमें से किसी भी कोर्स के लिए कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। वहीं Magnet Brains English medium पर केजी से लेकर class 12 तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए cbse बोर्ड अवेलेबल है। तो मेक श्योर स्टूडेंट्स की इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर उठाएं, क्योंकि ये सारे के सारे जो क्लासेस के लिए जो ये कंटेंट अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। तो इतनी फ्री एजुकेशन जब आपको मिल रही है तो इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना तो बनता है, है ना। इसके अलावा अगर ई बुक्स या ई नोट्स चाहिए तो उनके लिए आपको जाना पड़ेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर दिए गए हैं आपको लिंक्स। उन लिंक्स पर क्लिक करते ही आपको सारी जानकारी ई बुक्स और ई नोट्स से रिलेटेड मिल जाएगी। थोड़ी सी जानकारी मैं आपको अभी दे देती हूँ इनसे रिलेटेड, वो ये कि ये ई नोट्स जो है ना वो ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में अवेलेबल है और प्रैक्टिस सेट्स के साथ अवेलेबल हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। मेक श्योर इन लिंक्स पे आप क्लिक करें ताकि पूरी जानकारी इनसे रिलेटेड आपको मिल जाए। इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद अब बढ़ते हैं हम हमारे आज के वीडियो पे, जो कि है most important questions of the chapter deep water. तो चलिए स्टूडेंट्स जल्दी से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, और जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है how did the instructor turn Douglas into a swimmer. यानी जो इंस्ट्रक्टर है उस इंस्ट्रक्टर ने किस तरीके से जो है डगल डगलस को एक स्विमर में, एक तैराक में बदल दिया। क्योंकि डगलस तो डरे हुए सहमे हुए से रहते थे ना, डरे हुए सहमे हुए से वैसे नहीं रहते थे, <laughs> मतलब दिमागी तौर पे एक डर जहन में बैठा हुआ था ना कि पानी का खौफ उनको था। तो किस तरीके से वो खौफ पर काबू पाने में डगलस की मदद की थी इन इंस्ट्रक्टर ने। तो देखिए, the instructor made him practice swimming step by step and gradually, मतलब धीरे धीरे, बहुत ही स्लो प्रोसेस रखी, बहुत slow, piece by piece turned him into a swimmer. यानी इतना पेशेंस रखा, इतना धीरज रखा इनके साथ, ऐसा नहीं कि अरे पंद्रह दिन हो गए, एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तुम्हें तो अभी तक स्विमिंग करना आया ही नहीं। नहीं, इंस्ट्रक्टर ने बहुत अच्छे से समझा कि क्या प्रॉब्लम है और क्या खौफ बैठा हुआ है इनके दिमाग में, और उसी को ध्यान में रखते हुए धीरे धीरे एक एक करके ग्रेजुअली इन्होंने हेल्प करी और एक एक चीज़ें सिखाई, और वो उसी का नतीजा निकला कि फाइनली वो एक स्विमर बन के निकले। कौन? Douglas. When he had perfected each piece, he put them together into an integrated whole. यानी जब धीरे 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 उन्होंने अलग अलग चीज़ें उन्हें सिखाई, फिर जब उनको यकीन हो गया इंस्ट्रक्टर ने कि हाँ इनको ये भी आ गया, अच्छा ये भी इस चीज़ में भी अब खौफ के ऊपर काबू पा लिया, ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, जब ये सब हो गया है तो सारी चीज़ें फिर उन्हें एक साथ वो करवाने लगे।
स्विमिंग करवाने लगे उन्हें फिर धीरे कि अब लैप्स लेना शुरू करो, हाथ चलाना आ गया, पैर चलाना आ गया, अब सांस का जो ब्रीदिंग, ब्रीद इन और ब्रीद आउट वाला जो प्रोसेस, जो ट्रेनिंग होती है वो भी अच्छी प्रैक्टिस हो गई है। अब ये तीनों चारों चीज़ें एक साथ करनी है, क्या पूरा लैप लेकर आना है, राइट स्टूडेंट्स। तो इसी तरीके से हेल्प करी थी इंस्ट्रक्टर ने हमारे डगलस की कि वो अपने इस डर से बाहर आ जाए, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है students, how did his experience at the YMCA swimming pool affect Douglas? यानी किस हद तक अफेक्ट किया था डगलस को ये जो स्विमिंग पूल में एक्सपीरियंस हुआ था। Students, it is, yes it is a most important question, but it is one of the most important questions in this book. ये मैं आपको बता रही हूँ, पूरी किताब में सबसे important questions में से एक है ये, तो ध्यान से इसको समझिएगा और ध्यान से इसको लिखना है। Douglas' experience of drowning and almost being dead instilled a fear of water in him. उनके अंदर पानी का खौफ पैदा हो गया उस हादसे से, क्योंकि उनको ऑलमोस्ट लगा था कि अब वो नहीं बचेंगे, अब तो उनकी डेथ हो ही गई मानो, ठीक है। He shook and cried, uh, couldn't eat for days, a haunting fear engulfed him, the slightest exertion upset him. He never went back to the pool. अब यहाँ पर उन्होंने उस पानी से बाहर आने के लिए बहुत आ, कोशिश करी, हाथ पैर मारे, चिल्लाने की कोशिश भी करी थी, रोए बिलखे सब हुआ, लेकिन वो पानी से बाहर नहीं आ पाए। दूसरा, जब ये रोने बिलखने का या चिल्लाने का जब एक्शन करते हैं तो वो एक्शन पानी के अंदर ही दबकर रह जाता है, आपकी चीख नहीं निकल पाती है, तो किसी को पता तक नहीं चल पाता है कि ऐसा कुछ हो भी रहा है क्या, राइट। तो अंदर ही अंदर वो खौफ सा बनकर आपके अंदर और ज़्यादा बैठने लगता है, और ऐसा ही डगलस के साथ भी हुआ। और कई दिनों तक ये जो खतरनाक, ये जो खौफ था उन्हें अपनी गिरफ्त में पकड़े हुए रहा। एनगल्फ का मतलब होता है अपनी गिरफ्त में ले लेना, चपेट में ले लेना, या यू नो एनगल्फ का मतलब निगल लेना भी होता है, ठीक है। तो ये अपने ये जहन में इनके बैठ गया था एकदम। The slightest exertion upset him, और थोड़ा भी काम करते तो बहुत ज़्यादा थक जाते थे, अपसेट से हो जाते थे। He never went back to the pool, feared water and avoided it whenever he could. यानी कभी भी दोबारा वो स्विमिंग पूल में उन्होंने कदम नहीं रखा था। उसके बाद वो पानी से इतना डर गए कि जब भी पानी के पानी से आमना सामना होता था तो वो उसे अवॉइड ही करते थे। अब यहाँ जब पानी का आमना सामने की मैं बात कर रही हूँ तो ये ग्लास में भरकर पानी पीने वाला <laughs> पानी नहीं है, कोई भी वाटर बॉडी जैसे जैसे नेचुरल वाटर बॉडी हो गई या फिर स्विमिंग पूल्स वगैरह ये हो गए, ऐसा कुछ भी उनके सामने आता था तो वो अवॉइड ही करते थे, वो नहीं उसके अंदर एंटर करते थे और दूर से ही कि भाई नहीं, वहाँ आसपास जाना भी नहीं। इन्होंने कोशिश भी की लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पाए थे। बहुत समय के बाद जब इन्होंने ये देख लिया कि मैं तो घूम फिर ही प्रॉपर नहीं पा रहा हूँ, मैं बहुत सारी चीज़ें हैं जो कर ही नहीं पा रहा हूँ, तो इट्स बेटर कि मुझे अब अपने इस डर पे काबू पाना है तो मैं एक इंस्ट्रक्टर हायर करूँ ताकि मैं अपने इस डर पे काबू पा लूँ। और वही हमने फिर पहले क्वेश्चन में देखा कि इंस्ट्रक्टर ने किस इंस्ट्रक्टर ने किस हद तक उनकी फिर मदद की। राइट स्टूडेंट, क्लियर है?
देखते हैं अगला क्वेश्चन और ये है हमारा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। ये एक ऑप्शनल टाइप में क्वेश्चन है, देखते हैं क्या है। How did Douglas develop an aversion of water? Aversion of water मतलब कि उससे एक दूरी सी क्यों बनाने लग गए, एकदम उससे दूर क्यों होने लग गए पानी से। एक तो ये, What happened at the YMCA swimming pool which instilled fear of water in Douglas mind? मतलब YMCA swimming pool में ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से उनके दिमाग में डर बैठ गया था। अब सिमिलर सा क्वेश्चन ही हमने पहले देखा, शॉर्ट आंसर टाइप में था, लॉन्ग आंसर टाइप में है, और सेम क्वेश्चन को इस तरीके से पूछा जा रहा है। भाई कारण ही तो पूछा जा रहा है ना, तो आप देखिए एक ही क्वेश्चन को कितने तरीके से पूछा जा सकता है और शॉर्ट का लॉन्ग और लॉन्ग का शॉर्ट आंसर टाइप में भी आ सकता है, तो ध्यान रखना है। यहाँ देखिए, Since the age of 3 or 4, when the author accompanied his father to the beach, he realized that he disliked water. यानी इसका मतलब है कि जब वो 3 या 4 साल के ही थे और ऑथर जो अपने पिता के साथ गए थे, उन्हें पता चल गया था कि उन्हें पानी बिल्कुल पसंद नहीं है। He would get, he would get frightened by the power of the waves which threw him swept over and he was buried in water. मतलब वो सर्फिंग के लिए बीच पर जब गए थे, सर्फिंग कर रहे थे, एक वाटर एक्टिविटी होती है, और पानी की जो तेज़ लहर आई उसके कारण वो गिर गए। अपने पापा के ऊपर से, अपने पिता के ऊपर से जो पकड़ थी वो छूट गई उनके और पानी में गिर गए और लहरें आ गई उन पर। अब वो कोई डूबे नहीं थे, लेकिन 3 साल का बच्चे का बच्चा तो थोड़ा सा मुंह भी पानी में चला जाता है तो वो उसमें ही घबरा जाता है बेचारा। तो ऐसे ही 3-4 साल के जब थे डगलस तो उनके साथ ऐसा हुआ। उसके अलावा देखिए, Later at the age of 10-11 years, he decided to learn swimming. He joined swimming classes at a swimming pool, but uh, swimming pool at the YMCA. He felt that the swimming pool was safe. अब यहाँ पर क्या हुआ, 10-11 साल के जब वो हुए तब उनकी स्विमिंग सीखने की इच्छा वापस से हुई कि मैं स्विमिंग सीखूंगा। तो उन्होंने ज्वाइन किया, किया YMCA swimming pool उन्होंने ज्वाइन किया। अब क्यों किया था, क्योंकि इनको ये लगा था कि ये एक सेफ पूल है, सेफ स्विमिंग पूल है, इसलिए कि भाई यहाँ कुछ नहीं होगा। एक तरफ 2 फीट का है और नौ, नौ फीट तक है वो, लेकिन 2 फीट का जाए ना मैं तो वहाँ तैरना <laughs> सीखूंगा। Also, the pair of water wings would help him stay on the surface, but more they instilled a sense of confidence in him. It was just when he had started feeling comfortable that an incident took place. अब उन्होंने एक वाटर विंग्स भी लिए थे, जो मैंने मीनिंग आपको पहले भी समझाया था। हाथ में प्लास्टिक सा कवर से होते हैं, सिर्फ बाजू बाजू में पहनने होते हैं, ये डूबने नहीं देते हैं, आप हेल्प करते हैं पानी की सतह पर आपको बनाए रखने में। तो इससे एक तो उनको कॉन्फिडेंस मिल रहा था और वो सेफ भी महसूस कर रहे थे। जैसे जैसे वो पानी के साथ थोड़ा कंफर्टेबल होने लगे और जब उन्हें लगा कि नहीं अब मैं कंफर्टेबल हो चुका हूँ, तब उनके साथ एक घटना घटी।
और वो क्या थी? A big boy picked up the author and threw him in the pool at the deep end. जहाँ पर गहराई थी ना, जहाँ नौ फीट का था, वहाँ पर पूल में फेंक दिया डगलस को। और एक बच्चे ने, ऐसे शरारती बच्चा था, और उसने डगलस को ऐसे गोदी में उठाया और जहाँ जिस तरफ पूल सबसे गहरा था वहाँ पर उसे फेंक दिया। He got water in his mouth and sank to the bottom. He was frightened but kept his mind working and devised a way out, but things did not turn out as planned. अब यहाँ क्या हुआ, उसके मुंह में पानी चला गया और वो एकदम बॉटम में नीचे तक चला गया, स्विमिंग पूल के अंदर इत, इतना हो गया। He was frightened, वो बुरी तरीके से डर गया था, बुरी तरीके से डर गया था, but kept his mind working, लेकिन अपना दिमाग अभी भी उसका काम कर रहा था। And devised a way out but things did not work, did not turn out as planned. अब यहाँ पर हुआ ये कि उसने प्लान तो सोच लिया था कि जैसे ही मैं नीचे जाऊँगा, धक्का मारूंगा, पुश करूँगा अपने आप को, बाहर आ जाऊँगा फिर, लेकिन ऐसी प्लानिंग जो उनकी थी वो चली नहीं, फेल हो गई वो planning. His lungs felt as if they would burst. He was overpowered by fear, reached out as if to grab something but could only get his hands on the water. क्या हुआ कि उन्होंने बाहर निकलने की कोशिश में क्या सोचा था कि मैं जैसे ही निचली सतह पर पहुंचूंगा वहाँ अपने आप को पुश करूंगा ऊपर की तरफ और सतह पर आ जाऊंगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हुआ नहीं तो उनकी सांस उखड़ने लगी, लंग्स हैवी फील होने लगे और धीरे धीरे एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट होने लगी उनके लिए कि भाई अब मैं शायद अब तो नहीं ही बचूंगा, अब तो कुछ नहीं हो सकता क्योंकि मेरी जो इकलौती प्लानिंग थी इससे बचने की वो तो फेल हो गई है। उन्होंने बहुत पानी में हाथ पैर भी डाले और हाथ पैर पटके कि किसी तरह मेरे हाथ में कुछ आ जाए, चाहे रोप आ जाए, रस्सी आ जाए, कुछ जिसकी मदद लेकर, जिसके सपोर्ट से मैं इससे पानी से बाहर निकल जाऊं, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं और वो नहीं बच पा रहे बचा पा रहे थे अपने आप को, और इसीलिए उनके अंदर ये जो खौफ है वो पानी का जो खौफ है वो बैठ गया। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? अच्छे से समझ में आया कि किस तरीके से आपको यहाँ एक्सप्लेन करना है। पहले में सिर्फ इतना एक्सप्लेन करना है कि वो अपनी, क्योंकि एक्सपीरियंस हुआ था पानी वाला, वो थोड़ा थोड़ा सा समझा के आपको बता देना है, लेकिन जब डिटेल में पूछना पूछा गया है तब आपको बिल्कुल बताना है कि पिछला एक्सपीरियंस भी हुआ हुआ है, ये भी एक कारण है, और दूसरा उनको एक बदमाश बच्चे ने उठाकर फेंक दिया था, तो वो भी डिटेल आपको देनी है। तो ये हमेशा ध्यान रखें कि लॉन्ग आंसर जो होते हैं उनको आपको किस तरीके से अप्रोप्रिएटली लिखना है, अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी होती है, हमेशा मीनिंगफुल सेंसिबल ही लिखें। राइट, क्लियर है? आगे बढ़ें। He got suffocated due to lack of air, could not scream, moved his arms desperately, but all his efforts failed and he once again sank to the bottom of the pool. An unexplained explainable terror seized him. His limbs were lifeless, rigid due to fear, and he could not even scream. The only sign of life was his heartbeat. He sucked in water and then suddenly all his efforts to save himself stopped. He was relaxed, peaceful, fearless and sleepy, almost dead.
अब यहाँ पर सफोकेट होते गए, उनको हवा सांस नहीं आ रही थी, चिल्ला नहीं पा रहे थे, अपने आर्म्स को मूव कर रहे थे, खत-, बुरी तरह मूव कर रहे थे, किसी तरह बाहर निकले, लेकिन उनके सारी मेहनत जो थी, सारी कोशिशें जो थी वो फेल हो रही थी। एक बार फिर से वो डूबने लगे, सैंक मतलब फिर से डूबने लगे गहराई में पूल की। एंड अनएक्सप्लेन्ड जो टेरर है वो उन्होंने फिर से उसे सीज कर लिया, मतलब फिर से वो एक डर, डर जो है उन पर बैठने लगा। उनकी लिम्स लाइफलेस हो गई थी, मतलब इतना डर गए थे कि वो पूरी बॉडी उनकी नंब अप पड़ने लग गई थी धीरे धीरे, ना वो चिल्ला सकते थे। और उन वो ज़िंदा है इस बात का साइन सिर्फ ये था कि उनका दिल धड़क रहा था अभी भी, ठीक है। He sucked in water and then suddenly all his efforts to save himself stopped. अब यहाँ पर उन्होंने अपने आप, अपने आप को बचाने का सारी जो कोशिशें हैं ना वो ऑलमोस्ट ख़त्म कर दी थी, क्योंकि उनमें अब इतनी हिम्मत ही नहीं बची थी, जान ही नहीं बची थी। अब तो वो एकदम relax, peaceful, fearless and sleepy, he was almost dead, क्योंकि उन्हें लगा था कि मैं अब मर ही चुका हूँ और इनकी सिचुएशन भी ऐसी थी, बस लास्ट सांसें ही बची हुई थी इनके अंदर। इनको लगा था कि अब तो अजीब सी सन्नाटा सा और शांति सा इनको लग रहा था, right. It was due to these experiences that the author developed an aversion to water. और ये इतना ख़तरनाक इनके साथ ये एक्सपीरियंस हुआ, इसी की वजह से जो है इनके अंदर पानी से एक, अ, खौफ पैदा हो गया और ये दूरी इन्होंने बनाए रखी। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? अच्छे से समझ में आया कि नहीं? राइट, चलिए स्टूडेंट्स देखिए, अगर कहीं डाउट है, जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ तो डाउट को लेकर तो नहीं चलना है ना, हमको पूछ लेना है उस डाउट को उसी वक्त, तो कमेंट करके बिल्कुल पूछ लीजिएगा। कहीं भी कोई डाउट है तो मैं डेफिनेटली आपको उसको ज़रूर बताऊंगी, राइट। और यहाँ आ गया है हमारा अगला क्वेश्चन जो कि है describe the efforts made by Douglas to overcome his fear of water. यानी यहाँ पर जो डगलस ने जो एफर्ट्स किए थे ना, डगलस ने, आ, वो कौन-कौन से एफर्ट्स थे ताकि वो पानी के डर से जो है उबर सके, पानी कौन-कौन से एफर्ट्स थे। Douglas was in the tight grip of a fear of swimming in water bodies and finally decided to get rid of it. यानी, अ, चूँकि उन्हें स्विमिंग का बहुत ज़्यादा डर लगता था, अ, तो वो किसी भी वाटर बॉडी में जा नहीं पाते थे and finally decided to get rid of it. और आखिर में उन्होंने उससे छुटकारा पाने का सोचा, गेट रिड ऑफ इट, छुटकारा पाना। तो आखिर में उन्होंने ये निर्णय लिया कि मुझे किसी भी तरीके से इससे जो है छुटकारा, इससे निजात चाहिए। So he hired an instructor, उन्होंने एक इंस्ट्रक्टर को हायर किया who taught him swimming piece by piece, and when he had learned it all, he combined all the pieces together and made Douglas a swimmer. अब यहाँ पर उन्होंने इंस्ट्रक्टर ने बहुत ही धीरे-धीरे एक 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 चीज़ करके जो है सिखाई डगलस को, एक एक चीज़ सिखाई, ठीक है, कि डगलस को सिखा रहे हैं। और जब सारी, जब उन्हें लगा इंस्ट्रक्टर को कि अब इसको सारी चीज़ें आ गई हैं, तब उनसे प्रॉपर स्विमिंग करवाना शुरू करा और उन्हें एक बहुत ही बेहतरीन और उम्दा लेवल का स्विमर बना दिया।
Still he was not confident. अब आ तो गई थी स्विमिंग करना, पानी का डर भी धीरे धीरे जाने लगा था, लेकिन अभी भी डगलस के अंदर पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस नहीं आया था। अभी भी इनमें वो आत्मविश्वास नहीं था कि चलो अभी तो मेरे पास इंस्ट्रक्टर है, ठीक है मैं सब कर पा रहा हूँ, लेकिन जब क्लासेस ख़त्म हो गई तो लाइफ टाइम तो नहीं रहने वाला ना ये इंस्ट्रक्टर मेरे साथ, तो जब ये इंस्ट्रक्टर चला जाएगा तो मैं क्या अकेले भी कर पाऊँगा क्या स्विमिंग अकेले में? तो इसलिए वो कॉन्फिडेंट नहीं हो रहे, हो पा रहे थे अभी भी। And the terror would seize him time and again, मतलब फिर समय समय पर वापस उनको वो दिमाग में आ जाता था कि कहीं मैं फिर से उस जोन में ना चला जाऊं जहां मैं खौफजदा रहता हूँ। Douglas wanted to get rid of all the fear. He wanted to conquer it, so he went to various lakes, dived and swam across them. वो पूरी तरीके से इस डर से निजात पाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने क्या किया, वो चाहते थे कि वो इस पर फतेह हासिल कर ले अपने डर पे। तो उन्होंने क्या किया, अलग अलग लेक्स में गए, वहाँ पर गोते लगाए, अलग अलग जगह पर उन्होंने स्विमिंग करी, अलग अलग नेचुरल बॉडी बॉडीज़ में। He reverted sarcastically to the to tiny vestiges, यानी वेस्टिजेस ऑफ फेयर, मतलब बीच बीच में थोड़ा बहुत डर लौट कर आता भी था ना अगर हल्का फुल्का, तो भी उस डर को वो बहुत ही सरकास्टिकली मतलब व्यंग्यात्मक तरीके से उसको जवाब देते थे। और क्या बोलते थे कि अच्छा तुम डराओगे मुझे, क्या बिगाड़ लोगे तुम मेरा, जाओ मैं बताता हूँ तुमको अभी, इस तरीके से मजाक सा भी उड़ाते थे। Fear that would grip him time and again until all of it vanished away. तब तक उन्होंने इस तरीके से अपने ऊपर you know अपने ऊपर काम करना नहीं छोड़ा जब तक उन्हें पूरा यकीन नहीं होगा हो गया कि हाँ अब मुझे डर नहीं लगता। तो ये जब तक उनको कॉन्फिडेंस नहीं आ गया ना, तब तक उन्होंने अपने आप को चैलेंजेस देते रहे, पूरी तरीके से स्विमिंग आने के बावजूद अपने आप को चैलेंज करते रहे करते रहे कि नहीं मुझे अपने आप में कोई आ, कहीं कुछ छोड़ना ही नहीं है, थोड़ा सा मौका भी नहीं छोड़ना है कि कोई मेरे ऊपर कि मेरे अंदर ज़रा सा भी हिंट भी रहे डर का, कि मेरे को पानी से ज़रा सा भी डर लगता है। और जब तक वो इस लेवल तक नहीं आ गए तब तक वो अपने आप पर मेहनत करते रहे। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है, आया समझ में? Douglas realized that fear was merely a crop of, of the mind, and once he had conquered it, it felt released, free to walk arduous ter- uh, terrains, climb peaks and brush aside fear. अब यहाँ डगलस को यह एहसास हो गया था कि डर क्या है, कुछ नहीं है, मामूली दिमाग का ही एक बीज होता है, बेसिकली दिमाग की उपज होती है। तो आपके दिमाग में अगर वो बैठ जाता है तो बैठ जाता है, और अपने दिमाग को कंट्रोल में कर लो तो आपको वो डर भी नहीं सताता फिर। और जैसे ही उन्होंने अपने डर पर काबू पा लिया, तब उन्होंने जहाँ पहाड़ चढ़ने थे तो वो वहाँ गए, जिन झील नदियों में, जहाँ कास्केड्स में, जहाँ भी जाना था वहाँ सब उन जगह पे गए जहाँ पर वो जाना चाहते थे और नहीं जा पा रहे थे अपने इसी डर की वजह से। तो अपना सारा डर एक तरफ रखा, उस पर विजय पाई और फिर वो वहाँ वो सब कर पाए जो वो करना चाहते थे।
Douglas had faced stark terror and then by conquering it, his desire to live life grew intensely. यानी डगलस जो है उन्होंने बहुत एक भयानक दहश, मतलब भयानक खौफ का सामना करा था। ऐसा खौफ डेथ से रिलेटेड कि हो सकता था उनकी चंद सेकंड्स भी अगर वो ट्रेनर्स या इंस्ट्रक्टर्स आने में लेट हो जाते उस दिन स्विमिंग पूल में, हो सकता था कि डगलस हमारे बीच में ही ना होते, मतलब ज़िंदा ना होते, हमारे बीच इन द सेंस ज़िंदा ना होते। लेकिन बच गए वो, लेकिन आखिरी मोमेंट तक उन्होंने ये समझ लिया था कि अब वो नहीं बचेंगे। And then by conquering it his desire to live life grew intensely. और जब वो मौत के इतना ज़्यादा पास होकर वापस आए ना तब, और जब उन्होंने अपने इस डर पे काबू भी पा लिया, तो दो ऐसे एक्सपीरियंस इनके पास ऐसे हुए कि अब तो ऑलमोस्ट मर ही गया हूँ और डर पे भी काबू पा लिया है। तो दोनों चीज़ें जब हो गई तब इनको लगा कि लाइफ को तो जीना ही चाहिए पूरी तरीके से, और वही फिर इन्होंने किया। राइट स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा, और डाउट अगर रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। और स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का ये वीडियो यहाँ एंड होता है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारे बाकी स्टूडेंट्स भी इसका बेनिफिट उठा सकें। अब अगर Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ आपको मिल रहे हैं ये सभी के सभी टॉप कोर्सेज क्लास सिक्स से लेकर class 12 तक के स्टूडेंट्स के लिए एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा अगर मैग्नेट ब्रेन english को नहीं आपने अभी तक सब्सक्राइब किया है तो वहाँ पर भी आप इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ आपको मिलता है केजी से लेकर class 12 तक का cbse बोर्ड, अगेन स्टूडेंट्स एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इतनी फ्री एजुकेशन आपको मिल रही है दोनों ही चैनल्स पे, Magnet Brains Hindi हो या फिर english, दोनों चैनल्स पे इतनी फ्री एजुकेशन मिल रही है, तो बेटा इसका फ़ायदा उठाना तो बनता है ना। तो मेक श्योर कि आप इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर से ज़रूर उठाइए। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स तो हैं ही, जिनके लिंक्स आपको मिल जाते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इनकी सारी जानकारी तो आप जब लिंक्स पर क्लिक करेंगे तो मिल जाएगी, लेकिन मैं आपको कुछ जानकारी अभी ये दे देती हूँ कि ई नोट्स जो है ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में और प्रैक्टिस सेट्स के साथ अवेलेबल होंगे, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे स्टूडेंट्स। इसके अलावा स्टूडेंट्स मेक श्योर कि अगर आपको लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए तो हमें फॉलो करें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे। बेटा इस पे सारी लेटेस्ट अपडेट्स रहती हैं, टाइम टेबल से रिलेटेड रहता है, कब कौन सी क्लास का कौन से सब्जेक्ट का वीडियो आने वाला है या लाइव होने वाला है, आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसके थ्रू मिल जाएगी। आखिर में फिर से एक बार बता दूं, डाउट होने पर पूछ लीजिए, वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट करके मुझे बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, अपना ध्यान ज़रूर से ज़रूर रखिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक bye bye and take care.